बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं असद और आप देख रहे हैं Asad Electrical. इससे पहले वीडियो में मैंने पर्किन जनरेटर के अंदर आने वाले एक प्रॉब्लम के ऊपर बात की थी, यानी कि चार्जिंग अल्टरनेटर के फेलियर के ऊपर। आज की वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा 10 ऐसे फॉल्ट्स के बारे में जो डीजल जनरेटर्स के अंदर कॉमनली आते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे फॉल्ट्स आते हैं और टाइम टू टाइम मैं वीडियोस बनाता रहता हूँ इन टॉपिक्स पे, लेकिन आज की वीडियो में मैं डीजल जनरेटर्स के अंदर आने वाले 10 कॉमन फॉल्ट्स जिनकी वजह से हमारे डीजल जनरेटर जो है शटडाउन होते हैं उन पे बात करने जा रहा हूँ। तो इनमें सबसे पहला जो फॉल्ट है वो अंडर स्पीड शटडाउन है। कोई भी डीजल जनरेटर जब अंडर स्पीड पे शटडाउन होता है तो उसके पीछे क्या रीजंस होती हैं। अंडर स्पीड का मतलब ये है कि हमारा जनरेटर लोड पे चलता हुआ उसके आरपीएम ड्रॉप हुए और फिर वो उसकी जो स्पीड है वो रिड्यूस होते हुए ज़ीरो तक आ गई, तो उस पर जो हमारा जनरेटर है वो अलार्म प्रोड्यूस करता है या जनरेट करता है अंडर स्पीड का, यानी कि उसकी जो स्पीड है वो रेटेड स्पीड से नीचे चली गई। तो अंडर स्पीड पे शटडाउन होने की सबसे पहली रीज़न जो है वो फ्यूल का ना मिलना होता है, यानी जनरेटर को चलते चलते फ्यूल नहीं मिला, या तो किसी ने वॉल बंद कर दिया या फ्यूल फिनिश हो गया पीछे से, या हमारे फिल्टर्स में कोई रिस्ट्रिक्शन आ गई, ऐसी रुकावट आ गई, या उसका जो स्पीड कंट्रोलर है उसने काम करना छोड़ दिया, या उसका जो स्पीड सेंसर है उसने माल फंक्शनिंग कर दी। तो ये बहुत सारी रीजंस होती हैं अंडर स्पीड शटडाउन की। इसके बाद दूसरा फॉल्ट है over speed shutdown. Over speed shutdown कब होगा इंजन? जब हमारे स्पीड कंट्रोल से रिलेटेड कोई फॉल्ट होगा, चाहे वो स्पीड कंट्रोलर में हो, चाहे वो फ्यूल पंप में हो, चाहे वो स्पीड सेंसर में हो। ये जितनी चीज़ें स्पीड को कंट्रोल कर रही हैं या मेजर कर रही हैं, वहाँ पर कोई माल फंक्शनिंग होगी तो उसकी वजह से इंजन ओवर स्पीड होता है। इंजन के ओवर स्पीड होने की एक और रीज़न होती है कि सडनली इंजन पे से लोड हट जाए किसी वजह से। मसलन एक इंजन पे बहुत ज़्यादा लोड चल रहा था, अचानक से वो लोड कट ऑफ हो गया, सर्किट ब्रेकर ट्रिप हो गया या कोई भी पीछे ऐसा प्रॉब्लम आया, तो उसकी वजह से भी हमारा जो जनरेटर है वो ओवर स्पीड शटडाउन हो जाता है। तो ओवर स्पीड शटडाउन अगर हो जाए तो सबसे पहले स्पीड सेंसर, फिर उसके स्पीड का कंट्रोल सिस्टम, चाहे वो एक्चुएटर है, चाहे वो गवर्नर है, चाहे वो ईसीएम है, ये सारा हमें चेक करना होता है। तीसरा कॉमन शटडाउन प्रॉब्लम जो है डीजल जनरेटर्स में वो हाई कूलेंट टेम्परेचर का है। हाई कूलेंट टेम्परेचर हमारे रेडिएटर से रिलेटेड होता है। अगर हमारे रेडिएटर में कूलेंट जो है वो प्रॉपरली फ्लो नहीं होगा तो कूलिंग सिस्टम जो है वो काम नहीं करेगा और इंजन का जो टेम्परेचर है वो इंक्रीज़ हो जाएगा और फाइनली फिर वो शटडाउन की तरफ चले जाएगा। तो हमारा रेडिएटर बिल्कुल क्लीन होना चाहिए इंटरनली और एक्सटर्नली। उसका जो कूलेंट लेवल है वो प्रॉपर होना चाहिए, मेंटेन होना चाहिए।
उसका उसका जो वेंटिलेशन सिस्टम है वो सही होना चाहिए, किसी बंद जगह में ना रखा हुआ हो जनरेटर, ताकि जो हवा का गुज़र है वो प्रॉपरली होता रहे, ताकि उसका जो वेंटिलेशन सिस्टम है वो काम करता रहे। ओवर हीट होने की एक रीज़न ओवरलोडिंग भी होती है, जनरेटर पर उसकी कैपेसिटी से ज़्यादा लोड नहीं होना चाहिए। उसका जो कूलेंट टेम्परेचर सेंसर है वो भी माल फंक्शनिंग कर सकता है। कूलेंट टेम्परेचर सेंसर को भी प्रॉपरली होना चाहिए, प्रॉपरली काम करना चाहिए। इसको अगर आपको वेरीफाई करना हो तो आप एक इंफ्रारेड गन के ज़रिए टेम्परेचर अलग से भी चेक कर सकते हैं कि टेम्परेचर जितना हमारा सेंसर दिखा रहा है क्या रियल भी वही है या उसमें डिफरेंस आ रहा है। तो अक्सर होता ये है कि टेम्परेचर सही होता है लेकिन सेंसर जो है वो ज़्यादा दिखा रहा होता है, तो सेंसर को भी प्रॉपर काम करना चाहिए। हाई कूलेंट टेम्परेचर की एक रीज़न ये भी होती है कि हमारी फ़ैन बेल्ट ब्रोकन हो जाए अगर चलते में, तो क्या होगा कि हमारा जो फ़ैन है वो घूमना बंद हो जाएगा, यानी इंजन तो चल रहा है लेकिन फ़ैन नहीं घूम रहा, तो जब फ़ैन नहीं घूमेगा तो हमारा कूलिंग सिस्टम काम नहीं करेगा। तो ये कुछ रीज़न्स होती हैं हाई टेम्परेचर की। इसके अलावा भी बहुत सारे रीज़न हैं, लेकिन ये कॉमन रीज़न्स आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ। अच्छा, फिर सबसे ज़्यादा आने वाला shutdown problem low oil pressure का है। लो ऑयल प्रेशर पर इंजन कब शटडाउन होता है? लो ऑयल प्रेशर पे शटडाउन होने की बहुत सारी रीज़न्स हैं। उनमें से सबसे पहले तो ये है कि इंजन का जो लेवल है, ऑयल लेवल, वो मेंटेन होना चाहिए। अगर वो बहुत ज़्यादा लो हो जाएगा तो हमारा प्रेशर भी ऑटोमेटिकली रिड्यूस हो जाएगा और फिर जनरेटर या इंजन जो है वो लो ऑयल प्रेशर शटडाउन की तरफ चला जाएगा। इसकी एक और रीज़न ये भी हो सकती है कि ऑयल फ़िल्टर चौक हो जाए। तो जब ऑयल फ़िल्टर चौक हो जाएंगे तो हमारा जो प्रेशर है, चूँकि सबसे पहले ऑयल पंप के बाद जो ऑयल है वो ऑयल फ़िल्टर में आता है, उसके बाद पूरे इंजन में सर्कुलेट करता है। तो अगर फ़िल्टर ही चौक होगा तो हमारा प्रेशर आगे नहीं जाएगा और फिर सेंसर जो है वो सेंस करेगा ऑयल प्रेशर को और वो शट डाउन करवा देगा। तीसरी रीज़न जो है वो सेंसर की माल फंक्शनिंग हो सकती है। ऑयल प्रेशर सेंसर भी प्रॉपर होना चाहिए, उसके कनेक्शन भी सही होने चाहिए। अगर वो गलत रीडिंग दिखाएगा या वो माल फंक्शनिंग करेगा तो भी हमारा इंजन जो है वो लो ऑयल प्रेशर पे शट डाउन होगा। अच्छा, पांचवा जो फॉल्ट है वो है हाई बैटरी वोल्टेज शटडाउन। अक्सर ये होता है कि हमारा जो जनरेटर है जब वो चल रहा होता है तो उसका जो चार्जिंग अल्टरनेटर है वो ओवर चार्जिंग कर रहा होता है बैटरी की। तो इसकी भी एक लिमिट हमारे कंट्रोलर में सेट हुई हुई होती है, मसलन थर्टी वोल्ट सेट हुई हुई है। अगर वोल्टेज ट्वेंटी सेवन जैसे कि नॉर्मल है, अगर टू बैटरीज वाला जनरेटर है, और अगर सिंगल बैटरी का जनरेटर है तो उसमें फोर्टीन वोल्ट नॉर्मल है। लेकिन अगर इससे एक्सीड करते हैं तो उसकी जो भी लिमिट होगी अगर वो क्रॉस कर जाएगी तो हमारा जो कंट्रोलर है वो जनरेटर को शट डाउन करवा देगा हाई बैटरी वोल्टेज के ऊपर। तो इसकी जो रीज़न है वो चार्जिंग अल्टरनेटर का प्रॉपर काम ना करना, उसका रेगुलेटर फेल हो जाना।
या किसी वजह से बैटरी अगर हमारी ख़राब हो जाए तो भी वो ज़्यादा चार्जिंग लेने लगती है, तो उसकी वजह से फिर हमारे वोल्टेज इंक्रीज़ हो जाते हैं और high voltage, high battery voltage shutdown की तरफ हमारा जो इंजन है वो चला जाए। इसी के अपोजिट जो छठा प्रॉब्लम है, छठा फॉल्ट है, वो लो बैटरी चार्जिंग सिस्टम पे शटडाउन होना है। यानी कि ये भी होता है कि हमारी बैटरी प्रॉपर चार्ज नहीं हो रही, तो उसकी भी एक लिमिट है कि उसके वोल्टेज कहाँ तक रिड्यूस हो, हो सकते हैं और उसके बाद फिर वो शटडाउन की तरफ चले जाएगा। तो यहाँ पर भी चार्जिंग अल्टरनेटर का प्रॉब्लम हो सकता है, चार्जिंग अल्टरनेटर की बेल्ट ब्रोकन होने की वजह से ही हो सकता है, बैटरी खुद उसकी कंडीशन अच्छी ना हो, उसका जो इलेक्ट्रोलाइट का लेवल है वो मेंटेन ना हो, या वो एक्सपायर हो गई हो। चूँकि बैटरी की जो एक्सपायरी है वो मतलब बहुत ज़्यादा लॉन्ग टर्म नहीं चलती बैटरीज नॉर्मली जो हम यूज़ करते हैं, तो कम अज़ कम भी साल, डेढ़ साल, दो साल हमारी बैटरी जो है वो रिप्लेस हो जानी चाहिए। उसके बाद फिर बैटरी का भरोसा नहीं होता, अगर उसका एक सेल भी डैमेज हो जाए या ख़राब हो जाए तो वो पूरी बैटरी को ख़राब कर देता है। इसी तरह सातवां जो प्रॉब्लम है वो है अंडर वोल्टेज शटडाउन। तो अंडर वोल्टेज शटडाउन कब होता है? जब उसके जो वोल्टेज हैं वो रेटेड वैल्यू से कम आ जाएं। उसका भी एक सेट पॉइंट है कि कितने परसेंट, नाइन्टी परसेंट पे रखा जाता है नॉर्मली। जितने भी वोल्ट का जनरेटर है अगर उसके वोल्टेज उसकी रेटेड वैल्यू से नाइन्टी परसेंट या उससे नीचे चले जाते हैं तो हमारा जो जनरेटर है वो अंडर वोल्टेज पे शटडाउन हो जाता है। तो अंडर वोल्टेज पे शटडाउन होने की रीज़न क्या क्या हो सकती हैं? ओवरलोड होने की वजह से भी हो सकता है, चूँकि सडनली जब हमारे जनरेटर पर लोड आता है तो उसके वोल्टेज भी ड्रॉप होते हैं, तो एक रीज़न ये हो सकती है। दूसरा एवीआर का प्रॉपर काम ना करना, तीसरा रेक्टिफायर ब्रिज का फेल हो जाना, चौथा वाइंडिंग में कोई प्रॉब्लम आ जाना, पांचवा उसका जो पोटेंशियोमीटर या कोई रिमोट वोल्टेज कंट्रोलर लगा हुआ है उसमें प्रॉब्लम हो जाना। तो ये बहुत सारी रीजंस होती हैं अंडर वोल्टेज शटडाउन की। अच्छा, इसी तरह आठवां जो प्रॉब्लम है वो ओवर वोल्टेज का है। तो ओवर वोल्टेज भी एवीआर का प्रॉपर काम ना करना, अच्छा एवीआर के बाद फिर वही पोटेंशियोमीटर का प्रॉपर काम ना करना या माल फंक्शनिंग करना, उसकी वजह से हमारे वोल्टेज रेटेड वैल्यू से ऊपर चले जाते हैं, तो फिर जनरेटर ओवर वोल्टेज शटडाउन हो जाता है। अच्छा, ओवर या अंडर वोल्टेज शटडाउन की एक रीज़न और होती है, वो है अनबैलेंस लोड। तीनों फेज़ों पर अगर अनबैलेंस लोड होगा तो उसकी वजह से हमारे वोल्टेज में भी डिफरेंस आ जाएगा, जैसा कि मैं पहले इस पर एक वीडियो बना चुका हूँ कि जनरेटर पे हमेशा तीनों फेजेस पर बैलेंस लोड होना चाहिए। बैलेंस का मतलब ये नहीं है कि एग्जैक्टली बैलेंस हो, यानी वो अलाउेबल रेंज में हो, बहुत ज़्यादा डिफरेंस ना हो, क्योंकि अगर ज़्यादा डिफरेंस होगा तो उसकी वजह से तीनों फेजेस के वोल्टेज में भी डिफरेंस आएगा। तो अगर किसी एक फेज़ के वोल्टेज लिमिट से एक्सीड कर जाते हैं या कम हो जाते हैं तो वहाँ पर भी हमारा जनरेटर ओवर या अंडर वोल्टेज पे शट डाउन हो सकता है। अच्छा, नवा जो प्रॉब्लम है वो है ओवर क्रैंकिंग। ओवर क्रैंकिंग क्या होती है कि एक जनरेटर क्रैंक हो रहा है मगर स्टार्ट नहीं हो रहा, एक बार उसने अटैम्प्ट किया, दो बार किया, तीन बार किया, तो इसकी भी एक लिमिट है। अगर वो मुस्तकिल क्रैंक करता रहेगा और उसको पीछे से फ्यूल मिल ही नहीं रहा स्टार्ट होने के लिए, या उसमें कोई और प्रॉब्लम है, तो हमारी उससे बैटरी डेड हो सकती है, हमारी स्टार्टिंग मोटर डैमेज हो सकती है। तो इसकी एक लिमिट रखी जाती है normally three time, four time, five time. उसके बाद फिर वो क्रैंक नहीं करेगा, बल्कि वो अलार्म जनरेट कर देगा ओवर क्रैंक शटडाउन। तो ओवर क्रैंक शटडाउन का मतलब ये होगा कि उसने बहुत ज़्यादा क्रैंक किए लेकिन इंजन स्टार्टिंग की तरफ नहीं गया। और दसवां जो कॉमन shutdown problem है वो इमरजेंसी स्टॉप पुश बटन का है। इमरजेंसी स्टॉप पुश बटन सिर्फ और सिर्फ इमरजेंसी केसेस के लिए होता है, लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि उसके जो कॉन्टैक्ट्स हैं नॉर्मली ओपन या क्लोज अगर वो सही काम ना करें तब भी ये प्रॉब्लम आ जाता है। या कोई अनजाने में किसी को पता ना हो और वो बटन प्रेस कर दे तो भी एमरजेंसी पे इंजन शटडाउन हो जाता है। अक्सर ये भी देखा गया है कि किसी को पता नहीं होता कि इंजन स्टार्ट कैसे होगा, तो वो स्टार्ट करने के चक्कर में इधर उधर हाथ मारते तो वो एमरजेंसी को भी पुश कर देते हैं, तो उसकी वजह से भी फिर ये अलार्म आ जाता है और इंजन स्टार्ट नहीं होता। तो ये दस कॉमन फॉल्ट हैं जो डीजल जनरेटर्स में रेगुलरली आते हैं या इनको हम फेस करते हैं। तो इसके अलावा जो दूसरी चीज़ें हैं उन पर भी मैं वीडियोस बना चुका हूँ। आज की वीडियो के हवाले से कोई भी आपका क्वेश्चन या कन्फ्यूजन है आप कमेंट में पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ आएंगे। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।